जय श्री गणेश जी, हर हर महादेव। मैं हूँ आचार्य Sandhya Saxena, Maa Laxmi Jyotish Adhyatmik Sansthan, Sandhya Saxena astro और द सीक्रेट ऑफ शिव शक्ति तंत्र मंत्र से आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज है हमारा नया दिन है और आज जो है आज का दिन मैं बताऊंगी कि आप सबका कैसा दिन रहेगा, लेकिन उससे पहले सभी बड़ों के लिए और छोटे और जो मेरे हमरे उन सभी के लिए प्रार्थना करूंगी कि श्री गणपति महाराज आप सब पे कृपा करें और आप सबका दिन खुशियों से भरा हो। तो आज सबसे पहले हम बात करेंगे मेष राशि वालों की। तो मेष राशि वालों, स्वास्थ्य के मामले में आपका दिन अच्छा है, धन संपत्ति के मामले में भी अच्छा है, परिवार के मामले में और प्रेम व्यवसाय के मामले में भी दिन अच्छा है। थोड़ा बहुत उतार चढ़ाव के साथ आपका टाइम पूरा होगा। और अगर आपकी को थोड़ी बहुत से किसी बात को लेके हीन भावना आ जाए या किसी ने आपको कुछ कह दिया तो उसको सुन के अनसुना कर दीजिए। भगवान शिव की उपासना कीजिए तो आपकी बिजनेस में आपको बहुत बहुत लाभ होगा। चार नंबर आपके लिए शुभ है और भूरा या स्लेटी रंग आपके लिए शुभता को बढ़ाएगा। नेक्स्ट राशि है वृषभ राशि वालों। वृषभ राशि वालों, आपका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। धन संपत्ति के मामले में आप बैलेंस रहेंगे, बहुत अच्छा भी नहीं बहुत बुरा भी नहीं। परिवार के साथ आपकी बनेगी नहीं बनेगी ये भी बैलेंस ही रहने वाला है। प्रेम के मामले में, वैवाहिक जीवन के मामले में आप लकी साबित होंगे, लेकिन व्यवसाय में किसी भी डील को साइन करने से पहले या कोई भी नया काम करने से पहले सोचें, ना करें तो ज़्यादा चाहे। पूजा पाठ कर्मकांड का आप आयोजन कर सकते हैं, जीवन साथी के साथ अच्छा दिन बिता सकते हैं। शुभ अंक आपका तीन है और आपके लिए केसरिया या पीला रंग बहुत अच्छा शुभ फल देने वाला होगा। तीसरे नंबर पे आती है मिथुन राशि वालों। मिथुन राशि वालों, आपका स्वास्थ्य थोड़ा खराब हो सकता है तो किसी अच्छे चिकित्सक की सलाह ले लें और धन संपत्ति के मामले में आप अच्छे रहेगा। हो सकता है आपको किसी रुके हुए पैसे की प्राप्ति हो। परिवार के साथ थोड़ी खटर पटर हो सकती है। प्रेम में भी आपको थोड़ी सी नीरसता आ सकती है, लेकिन फिर भी ना बहुत अच्छा ना बहुत बुरा, लेकिन बैलेंस लाइफ रहेगी। व्यवसाय आपका अच्छा रहेगा और वैवाहिक जीवन भी आपका ठीक ठाक रहेगा, ना बहुत अच्छा ना बहुत बुरा, लेकिन आपकी लाइफ जो है नॉर्मल रहने वाली है। आपके लिए जो शुभ रहेगा नारंगी या सुनहरा रंग रहेगा। और उसके साथ साथ आपको क्या करना है, सूर्यदेव को प्रणाम कीजिए, उनको जल चढ़ाइए और भगवान गणेश की उपासना कीजिए। आपके लिए शुभ है एक अंक, ये आपके लिए शुभता बढ़ाएगा। कर्क राशि वालों, आप चंद्रमा के उपासक हो जाते हैं क्योंकि कर्क राशि का देखो चंद्रमा होता है। स्वास्थ्य के मामले में आपका टाइम अच्छा रहेगा। धन संपत्ति के मामले में आपका काम बनेगा, बिगड़ेगा, पैसा आएगा जाएगा, रुकेगा नहीं। परिवार के मामले में थोड़ी मतभेद हो सकते हैं, लेकिन इतना भी खराब नहीं है। प्रेम, व्यवसाय और वैवाहिक जीवन आपका नॉर्मल लाइफ में जीता चला जाएगा। कुल मिला के आप खुशनुमा दिन बिताएंगे। अच्छा खासा आपका सब कुछ सही सलामत रहेगा। आपके लिए मैं कहूंगी कि आपको हनुमान जी की पूजा करनी चाहिए, हरा फिरोजी रंग पहनना चाहिए। आपके लिए पांच नंबर शुभ रहेगा। नेक्स्ट नंबर पे आती है सिंह राशि। सिंह राशि वालों, आपको थोड़ा सा स्वास्थ्य का ध्यान रखना है। खुला खाना बाहर का ना खाएं, अच्छा रहेगा। खाने में परहेजी ना करें।
धन संपत्ति के मामले थोड़ा खर्चा अर्चा हो सकता है, थोड़ा नुकसान हो सकता है, लेकिन परिवार और प्यार और व्यवसाय और वैवाहिक जीवन कुल मिला के ये सब आपका बहुत बढ़िया है, स्मार्ट रहने वाला है। यदि किसी स्त्री को आप कुछ लाल रंग की वस्तु गिफ्ट करते हैं तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। केसरिया या पीला रंग आपके लिए शुभ रहेगा और तीन नंबर आपके लिए लकी रहेगा। नेक्स्ट राशि आती है कन्या राशि। कन्या राशि वालों, थोड़ा सा हो सकता है कि आपको स्वास्थ्य में दिक्कत हो और उसका कारण होगा हीन भावना या किसी की बात आपके दिमाग में चुप हो जाना। अगर ऐसा आपकी ज़िंदगी में होता है तो आप उस चीज़ को थोड़ा सा अपनी ज़िंदगी से बाहर ही रखिएगा। आपकी लाइफ में स्वास्थ्य आपका थोड़ा अप एंड डाउन, धन संपत्ति के मामले में आप लक्की रहने वाले हैं। प्यार, प्रेम और व्यवसाय आपका अच्छा रहेगा, शुभ रहेगा और ठीक ठाक रहेगा। किसी भी डील को साइन करने से पहले सोच लेना। इसलिए कह रही हूँ क्योंकि कन्या राशि वाला थोड़े से आपका गुड लक इतनी जल्दी नहीं आता है, लेकिन हाँ आप लोग गणेश जी की पूजा जरूर किया करो और गणेश जी की जितनी पूजा करेंगे आपको उतना ज़्यादा लाभ होगा। नारंगी सुनहरा रंग आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। एक नंबर आप लोगों के लिए लकी रहने वाला है। तुला राशि वालों, अब हम आपकी बात करते हैं। तुला राशि वालों, आपका दिन अच्छा है, स्वास्थ्य के लिहाज से बहुत सही है, धन संपत्ति के मामले में भी अच्छा है, लेकिन परिवार में हल्का फुल्का किसी बात को तकरार हो जाए, लेकिन ये नॉर्मल ही रहेगा। प्रेम व्यवसाय वैवाहिक जीवन आपका बढ़िया रहने वाला है, इसमें कोई दिक्कत की बात मुझे नजर नहीं आती है। यदि आप थोड़ी गार्डनिंग करें, यानी फूल पौधे पेड़ लगाएं या दान कर दें, जैसे केला केली का पेड़ दान कर दें या कोई पेड़ लगा दें, ये आपके लिए अच्छा रहेगा। शुभ रंग आपके लिए चार रहेगा। भूरा या स्लेटी रंग आपके लिए बहुत ही ज़्यादा शुभ फल देने वाला है। अगली राशि आती है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वालों, थोड़ा सा आपका स्वास्थ्य में दिक्कत सकती है। धन संपत्ति के मामले में आप थोड़े से मतलब लकी रहने वाले हैं, आपका अच्छा टाइम रहेगा। परिवार से थोड़ी खटर पटर तो हो सकती है, लेकिन प्रेम व्यवसाय वैवाहिक जीवन आपका बैलेंस रहने वाला है। ना बहुत अच्छा ना बहुत खराब, लेकिन अच्छा रहेगा। क्योंकि होता यह है कि जो आप लोगों की राशि है जिसकी हम बात कर रहे हैं, वृश्चिक राशि वालों, आप डोमिनेट नेचर के होते हैं और सभी से एक साथ आपका डोमिनेशन ही चलता है, इससे दिक्कत आती है। आपको गाय की सेवा करनी चाहिए, गुड़ चना उसे खिलाना चाहिए और इसके साथ साथ आपके लिए पांच अंक बहुत ही शुभ है और इसके साथ हरा या फिरोजी रंग के अगर आप कपड़े पहनते हैं तो आपको लाभ होता है। अब हम बात करेंगे धनु राशि वालों की। तो धनु राशि वालों, आपका स्वास्थ्य ठीक ठाक है, धन संपत्ति के मामले में भी आप लकी रहेंगे। थोड़े बहुत पैसे की दिक्कत आपको हमेशा ही बनी रहती है। आपका परिवार, आपका प्रेम, आपका व्यवसाय और आपका वैवाहिक जीवन ये बैलेंस रहने वाला है, यानी ठीक ठाक, ना बहुत अच्छा ना बहुत खराब। हल्का फुल्का तनाव सभी की लाइफ में होता है, मेरी लाइफ में भी रहता है, सभी की लाइफ में रहता है, तो उसको अवॉइड करना चाहिए। दो नंबर आपके लिए लकी है, सिल्वर और सफेद रंग आपके लिए शुभ होगा। आपको क्या करना चाहिए, चंद्रमा के उपाय करने चाहिए, चंद्रमा को जल चढ़ाइए, आपके लिए अच्छा होगा, क्योंकि चंद्रमा हमें धन दौलत से भरने वाला होता है, ठीक है ना। चंद्रमा हमें क्या करता है, धन और दौलत से परिपूर्ण करता है, इसलिए चंद्रमा के उपाय तो बनते हैं। नेक्स्ट आती है मकर राशि वालों।
मकर राशि वाले आपका स्वास्थ्य ठीक रहेगा, धन संपत्ति के मामले आप लकी रहेंगे थोड़े बहुत। परिवार के साथ भी आपकी बैलेंस के हिसाब से बनेगी, लेकिन प्यार में, व्यवसाय में और वैवाहिक जीवन में बहुत अच्छा टाइम आने वाला है। हालत पहले से बेहतर होंगे। हो सकता है आपका लव मेट आपके साथ अच्छे वाले रिलेशनशिप रखे। सिल्वर सफेद रंग आपके लिए शुभ है, दो नंबर आपके लिए लकी है। और अगर आप अपने जीवन को और बेहतर जानना चाहते हैं तो बृहस्पति के उपाय कीजिएगा, तो निश्चित रूप से मकर राशि वालों आपको लाभ होगा। नेक्स्ट राशि जो हमारी आती है वो तो एक कुंभ राशि। कुंभ राशि वाला आपका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, धन संपत्ति के मामले में आप लकी रहने वाले हैं, परिवार आपका अच्छा रहेगा, प्रेम और वैवाहिक जीवन व्यवसाय बैलेंस रहेंगे, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है, ना परेशानी है, ना दुख है, ना तकलीफ है। लाल मरून रंग आपके लिए अच्छा है, नौ रंग आपके लिए शुभ होगा। और यदि आप चाहते हैं कि आपका प्रेम संबंध हमेशा मजबूत बना रहे तो मैं आपको एक उपाय बता रही हूँ। आपको क्या करना है, भगवान राधा कृष्ण के मंदिर जाके पूजा पाठ अनुष्ठान कीजिए, इससे आपको लाभ होगा। और थोड़ा बहुत कुछ कुछ आप करते रहिए। मीन राशि नेक्स्ट नंबर पे आती है। स्वास्थ्य के लिहाज से थोड़ा गड़बड़ है क्योंकि आप चंद्रमा की राशि में आते हैं, थोड़ा आपका चंद्रमा डाउन रहता है। धन संपत्ति के मामले में आप थोड़े बहुत लकी रहेंगे और परिवार का प्यार आपको मिलेगा, प्यार भी आपको मिलेगा, व्यवसाय, वैवाहिक जीवन सब आपका कुल मिलाकर अच्छा है। सात नंबर आपके लिए लकी है, क्रीम या सफेद रंग बहुत अच्छा रहेगा। जितना ज़्यादा आप अपंगों को दान करेंगे, चाहे कोड़ी हो या कोई बीमार हो, रोग शोक शले कलेश शत्रु से कोई पीड़ित हो, अगर ऐसे किसी व्यक्ति की आप मदद कर दें, चाहे पैसे से या खाने से, तो निश्चित रूप से आपको बहुत हेल्प मिलेगी। कुछ ना कर सके तो शिवलिंग पे कच्चा दूध चढ़ाइए, इससे आपको फायदा होगा। तो मैं हूं आचार्य Sandhya Saxena, Maa Laxmi Jyotish Adhyatmik Sansthan की तरफ से। अगर आपको कुंडली दिखानी हो या रीडिंग करानी हो किसी भी तरह की, मैं Psychic Reader हूँ, कुंडली रीडर हूँ, क्लिनिकल हिप्नोथेरेपिस्ट हूँ, तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं, आप मुझसे मिल भी सकते हैं। गाइडेड मेडिटेशन का कोर्स हम कराते हैं, Kundlini Jagran का कोर्स कराते हैं और सेल्फ हिप्नोसिस, मतलब एक छोटा सा एक प्रोग्राम होता है जिसको आप लगातार रोज करते हैं, सीखने के बाद तो आपकी कोई भी मनोकामना दुर्लभ नहीं रह जाती है। उसके लिए कुछ कराया जाता है जिससे आपके सारे हीलिंग्स हो जाएं, आपके जो जितने भी आपका पिछले जन्म का इस जन्म का चक्र है उसकी हीलिंग कर लें। अगर आप हीलिंग कर लें तो आप भी भगवान ही हो जाओगे। क्योंकि और हाँ, मैंने हमेशा से बोला है, यदि आप लड़के हो या लड़की हो, चाहे आप मैरिड हो या अनमैरिड हो, यदि आपके जीवन में बहुत ज़्यादा कलेश है तो घट विवाह जरूर बनता है। एक बार घट विवाह कीजिए। घट विवाह में भगवान श्री गणपति, श्री कृष्ण जी से या विष्णु जी से आपकी शादी होती है लड़कियों की, और लड़कों की शादी जो है सिंबॉलिक रूप से किसी पेड़ से की जाती है, फलदार पेड़ से। तो आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद है कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। हमेशा खुश रहिए। धन्यवाद।